हेलो चिल्टरन आजम चैप्टर दफंदे हैट का पॉइंट नमबर फाइब से शुरू करेंगे दे इंस्पेक्टर हैड इसमाइल आफ्टर ही वाज फिनिस्ट एंड पैटिट मार्गेज हैड पैटिट माने की होता है थप थप थपाना इसमें इस बच्ची की कोई कलती नहीं है कोई दोश नहीं है मिस्स जॉन I think the geography sector was geared a little too quick उने मा से कहा यह छोटी लड़की का दोश नहीं है पिर क्या बोला उसने उसने बोला मेरे विचार से भुगोल का भाग थोड़ा अधिक तीबरता के स्तर पर व्यवस्थित कर दिया गया था इसका लेया है कि थोड़ा जोगरफी सेक्टर उसकी स्पीड ज़रा ज्यादा कर दी थी जिससे बच्ची को संज में नहीं आया इससे बच्ची के समें कोई गलती नहीं है Those things happen sometime उन्हें कभी-कभी ऐसा हो जाता है मतलब कभी-कभी किसी की स्पीड जो है थोड़ी सी बढ़ जाती है कम हो जाती है I have slowed it up to an average 10 years level मैंने उसको धिमा करके आसतन 10 वर्स के बच्चे के स्तर पर ला दिया है यानि उसकी जो स्पीड थी उन्हों सुलो कर दी वह इतनी सुलो कर दी ताकि 10 सल के बच्चे उसे समझ सकते है Actually, the overall pattern of her progress is quite satisfactory और से ये भी खा कि जो बच्ची का जो overall performance है देखें, प्रोग्रेस है, वो बहुती संतोज जनक है And he patted Margie's head again और फिर उसने क्या किया वो बच्ची के सिर को दुबारा से ठब ठब आया Margie was disappointed Margie निराज थी She had been hoping they would take the teacher away altogether They had once taken Tommy's teacher away for nearly a month Because the history sector had blanked out completely Margie निराज थी वै आशा ये कर रही थी कि वे उसके computer को पूरी तरह से ले जाएंगे जैसे एक बार वे Tommy के computer को लगभग एक महिने के लिए ले गए थे क्योंकि उसका इतिहास वाला भाग पूरी तरह से रिक्थ हो गया था तो वे चाती थी कम से कम जो है उसका जो computer teacher है वो भी एक महने के लिए उससे दूर है उसे एक महने पढ़ाई geography की पढ़ाई ना करने पढ़े So she said to Tommy उसने Tommy से कहा Why would anyone write about school So she said to Tommy Why would anyone write about school अतहां उसने Tommy से कहा कोई व्यक्ति school के बारे में क्यों लिखेगा Tommy looked at her with very superior eyes because it is not our kind of school stupid This is the old kind of school that they had hundreds and hundreds of years ago He added loftily pronouncing the word carefully centuries ago Tommy ने बहुत उत्सुक आँखों से मार्जी के ओर देखा क्योंकि वह school हमारे school की तरह का नहीं है मूर्ख यह पुरानी तरह का school है जिसमें बच्चे हजारों वर्स पूरू पढ़ते थे शताब्दियों पूर्व शब्द का साब्धनी पूर्वक उच्चान करते हुए उसने यह बात उत्कृस्ट तरीके से कही मार्जी was hurt मार्जी को दुख हुआ Well, I don't know what kind of school they had all that time ago ठीक, मैं नहीं जानती कि बहुत समय पूर्व वे लोग किस प्रकार के स्कूल में पढ़ते थे She read the book over his shoulder for a while then said Anyway, they had a teacher उसने टॉमी के कंधे के उपर से द्रस्टी डाल कर उस पुस्तक को थोड़ दिर तक पढ़ा Anyway, they had a teacher कुछ भी हो वे लोग सिक्षक से पढ़ते थे Tommy ने मार्जी को बताया कि 100 साल पहले लोग बच्चे स्कूल जाया करते थे और टीचरों को पढ़ाया करते थे ठीके? और मार्जी बारे में नहीं जानती थी तो उसने Tommy ने उसे पूरी तरह से बताया ठीके? Sure, they had a teacher but it was not a regular teacher it was a man Tommy ने कहा निश्चित रूप से उनका सिक्षक होता था ध्यापक होता था पर वह हमारे computer जैसा समाने सिक्षक नहीं होता था वह मनिश्य होता था इनके समय में जो है computer ने पढ़ाता है और पुराने समय में जो है मनिश्य पढ़ाता था तो वो ने बता रहा है मारगी को कि हमारे समय जो teacher होता है वो है computer, monitor ठीक है, एक robot होता है ठीक उनके समय में एक manushy उन्हें पड़ाता था A man, how could a man be a teacher? तो मारगी surprise होती है अब वो कहते हैं, एक manushy एक manushy कैसे सिक्षक हो सकता है? Well, he just told the boys, the girls things and gave them homework and asked them questions हाँ, वह लड़कों और लड़कियों को सिक्षा देता था और उनको ग्रहकारे देता था और उनसे प्रश्न पूछता था A man is not smart enough Sure, he is My father knows as much as my teacher He knows almost as much I betcha Margie was not prepared to dispute that She said, I would not want a strange man in my house to teach me Manushy की बुद्धी परियाप्त तेज नहीं होती Vanishan तुरूप से परियाप्त तेज बुद्धी बुद्धी वाला होता था मेरे पिता उतना ही जानते हैं जितना मेरा सिक्षक मैं शर्त लगाता हूँ वह लगभग उतना ही जानता है Margie उस बात से असेमत होने के लिए तैयार नहीं थी Margie ने कहा मैं यह नहीं चाहूँगी कि एक अपरिचित विक्ती मेरे मकान में मुझे पढ़ाए इसमें लिखा है I betcha I betcha मतलब होता है I am sure इसमें लिखा है न इसमें लिखा है कि Margie was not prepared dispute यानि prepared मने तैयार और dispute मने राजी नहीं यानि कि तैयार नहीं थी तो Margie इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थी Okay, Tommy screamed with laughter Screamed उतर चिलाना और लाफटर होती हसी Tommy जो है जो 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 से हसा You don't know much Margie, the teacher did not live in the house They had a special building and all the kids went there And all the kids learned the same thing Sure, if they were the same age Tommy ने हस्ते हुए चीक मारी ये चिलाया Margie, तुम्हें अधिक ज्यान नहीं है सिक्षक लोग किसी के मकान में नहीं रहते थे उनका एक विसेश भवन होता था और सब बच्चे वहाँ जाते थे और सभी बच्चे एक ही चीज पढ़ते थे वास्तम में ऐसा ही होता था यदि वे एक ही आयू वर्ग के होते थे but my mother says a teacher has to be adjusted to fit the mind of each boy and girl it teaches and that each kid has to be taught differently मार्की कहती है पर मेरी मा कहती है कि एक सिक्सक को जिन बच्चों को वह पढ़ाता है उनमें से प्रितिक लड़का और लड़की के माइन इन मस्तिक्स का नुसाल स्वयम को ढालना पढ़ता है और प्रितिक बच्चे को भिन प्रकार से पढ़ाना पढ़ता है Just the same, they did not do it, that was, then If you don't like it, you don't have to read the book I did not say, I did not like it, Margie said quickly She wanted to read about those funny schools Margie said that they did not like it, if they don't like it They didn't like it, they didn't like it Margie said that I didn't like it, that I didn't like it They wanted to want to learn about those schools Margie said that I didn't like it She said that they were a lot like it हैं. They were not even half finished when Margie's mother called Margie school. Margie looked up, not yet mama, now said Mrs. Jones and it's probably time for Tommy too. Margie said to Tommy, can I read the book some more with you after school? उन्होंने आधी पुस्तक भी नहीं पड़ी थी कि Margie की मा ने उसको पुकारा. Margie school, Margie school कहका उसे पुकारा. Margie ने उपर घड़ी की उड़ देखा, अभी नहीं मा, स्रीमती जॉन्स ने कहा, उसकी मा ने कहा, अब और शायद Tommy के school का भी समय हो गया है? Margie ने Tommy से कहा, क्या school के बाद मैं तुम्हारे साथ इस पुस्तक को आगे पड़ सकती हूँ? यानि Margie को, Margie को यह पुस्तक अच्छी लगी, तो उसने Tommy से कहा कि मैं क्या इस पुस्तक को तुम्हारे साथ आगे भी पड़ सकती हूँ? Maybe, he said nonchalantly. He walked away whistling. The dusty old book tucked beneath his arm. Margie went into the classroom. It was right next to her bedroom and the mechanical teacher was on and waiting for her. It was always on at the same time every day except Saturday and Sunday. Nonchalantly होता है, carelessly मैं लापरवाई से. और tucked होता है कि चीज़ को दबाना. उसने लापरवाई से कहा, हो सकता है, वैं धूल भरी पुरानी पुस्तक को अपनी बगल में दबा कर CT बजाता हुआ, चला गया. मारजी स्कूल कक्षा में गई, वैं उसके बेडरूम के एकदम पास था और कम्पूर्टर उस समय सक्रिय था, वैं एक्टि थो काम कर रहा था और मारजी की प्रितिक्षा कर रहा था. वैं सनिवार और आईवार को छोड़कर अन्य सवी दिनों में उसी समय सक्रिय हो जाता था. क्योंकि मारजी की माँ कहती थी कि यदि वे नियमित समय पर अध्यन करे तो छोटी लड़कियां अधिक अच्छा सीखती हैं. इस स्क्रीन प्रदिशत हुई और उस पर लिखा था आज का अंकगड़ित का पाट सरल भिन्नों को जोड़ने का है. किर्पिया कल का ग्रह कार है उचित दर आज में डालिये. मारगी दिट सो विदा साय. She was thinking about the old schools they had when her grandfather's grandfather was a little boy. All the kids from the whole neighborhood came laughing and shouting in the school yard, sitting together in the school room, going home together at the end of the day. They learned the same thing so they could help one another with the homework and talk about it. She was thinking about the old school when पुराने स्कूलों के बारे में सोच रही थी, जिसमें उसके दादा के दादा एक छोटे लड़के के रूप में पढ़ते थे. पूरे आसपड़ों के सब बच्चे हसते और चिलाते उस्कूल के आते में जाते थे, स्कूल के ओर जाते थे. वे स्कूल के कमरे में साथ साथ बैटते थे और दिल धनने पर वे साथ साथ घर चले आते थे. वे एक ही चीज पढ़ते थे अतब है ग्रह कारी में एक दूसरे की साहता कर सकते थे और उसके बारे में बाचित कर सकते थे तो मारजी जो है बहुत इस बात से खुश है कि पहरे समय में स्कूल में क्या होता था बच्चे साथ साथ स्कूल जाते थे साथ साथ स्कूल पढ़ते थे और एक ही चीज़ पढ़ते थे इसलिए वह इस बात को पढ़कर बहुत ही खुश हुई लेकि इस बात में दुखी हुई कि वह ऐसे स्कूल में नहीं पढ़ती है जहां पर बच्चे साथ-साथ पड़ाई करते हूं जबकि वो तो अपने अकेले रूम में ही पड़ाई करती है अगे लिखाएं And the teachers were people And the mechanical teacher was flashing on the screen when we add fraction 1 upon 2 and 1 upon 4 Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days She was thinking about the fun they had और सिक्षक मनिश्य होते थे जैसे Margie के teacher को होने computer है computer robot है लेकिन पहले साथ में डेर साल पहले जो teacher होते थे वो मनिश्य होते थे और वो जो हैं बच्चों को पढ़ाते थे Computer के screen वर्ण कर रही थी जब हम 1 upon 4 और 1 upon 2 और 1 upon 4 भिन्नों को जोड़ते हैं Margie यह सोच रही थी कि पुराने समय में बच्चों को वह कितना अच्छा लगता था वह उस मनिश्य के बारे में सोच रही थी जो उन बच्चों को प्राप होता था यानि Margie जो है computer screen पर देख रही है कि 1 upon 2 और 1 upon 4 को कैसे जोड़ा जा रहा है लेकि उसका पूरी सोच है वो जो है past में past के school में जा रही है कि बच्चे कैसे सांसाथ पढ़ते होंगे उन्हें कितना अच्छा लगता होगा वो कैसे खेलते होंगे सांसाथ खाना खाते होंगे ठीक है और उनका मनुझन कितना ज़्यादा होता होगा ठीक है तो उन बच्चों को उन बच्चों के बारे सोच के वो बहुत खुश हो रही थी उन्हें के बारे सब्सक्राइण के वोगता होगा